जी अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ ही लिया है, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ दो स्ट्रेटजीज शेयर करने लगा हूँ success को अचीव करने के लिए। देखें, अगर आपको अपनी लाइफ में success चाहिए तो उसके लिए आपको ये दो स्ट्रेटजीज़ आपको बहुत अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करना पड़ेंगी। बल्कि मैं ये रेकमेंड करूँगा कि आप इस वीडियो को एक दफ़ा मत देखिए। क्यों? क्योंकि इसमें जो कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको एक्सप्लेन किए हैं वो आपके लिए बहुत वैल्यूएबल हैं। इनफैक्ट आपके माइंडसेट चेंज करके रख देंगे success के हवाले से कि success को अचीव किस तरीके से किया जाता है। इस वजह से मैं रेकमेंड यही करूँगा कि आप इस वीडियो को कम से कम दो से तीन मरतबा ज़रूर देखिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, तो मूव फॉरवर्ड करते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि आज की मेरी ये वीडियो टोटली बेस करती है मेरी प्रीवियस वीडियो से। प्रीवियस वीडियो जो कि मैंने बनाई थी टाइम वैल्यू के ऊपर, कि टाइम की वर्थ को मैंने आपको कैलकुलेट करके बताया था उस वीडियो में। इसलिए अगर आपने मेरी लास्ट वाली वीडियो नहीं देखी तो पहले आप उस वीडियो को देखिए, उसके बाद आके आप इस वीडियो को देखिए, आपको इस वीडियो की ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी। तो दो स्ट्रेटजीज़ की बात करते हैं। स्ट्रेटजी नंबर वन ये है कि आपके पास टाइम होना चाहिए। Success चाहिए तो आपके पास टाइम होना चाहिए। इस वजह से मैंने आपको कहा था कि मेरी आज की ये वीडियो मेरी लास्ट प्रीवियस वीडियो पे बेस कर दिया, क्योंकि उस वीडियो में मैंने आपको टाइम की वर्थ को कैलकुलेट करना सिखाया था। देखिए, आपको एक एग्जांपल देता हूँ। हमने अपनी लाइफ में बहुत से लोग देखे हैं जिन्हें हम कह सकते हैं, जिन्हें जिनका निक नेम हम दे सकते हैं चवन्नी छाप लोग। अच्छा, चवन्नी छाप इंसान क्या करता है? वो ये करता है कि वो अपनी सारी ज़िंदगी सारी ज़िंदगी अपनी एक चवन्नी को बचाने के लिए गुजार देता है, एक चवन्नी को बचाने के लिए अपना टाइम इन्वेस्ट करता रहता है। अपनी लाइफ के डिफरेंट सिचुएशंस में वो क्या करता है, वो ये देखता है कि यार मैं किसी तरीके से चवन्नी बचा लूँ। अब इन लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ ये भी है कि ये लोग अपनी लाइफ में एक चवन्नी को बचा लेते हैं, लेकिन उस एक चवन्नी को बचाने के लिए वो लोग अपना लॉस क्या करते हैं, जिनका उन्हें आइडिया नहीं होता है, वो लॉस ये होता है कि उस एक चवन्नी को बचाने के लिए वो लोग अपना टाइम वेस्ट कर देते हैं, अपना बहुत इंपॉर्टेंट टाइम वेस्ट कर देते हैं, जो कि उनकी उस चवन्नी को बचाने से बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल होता है अगर उनकी लाइफ में कोई गोल हो तो। मिसाल देता हूँ आपको, आप में से बहुत से लोगों ने बिल गेट्स की एग्जांपल सुनी होगी कि बिल गेट्स की अगर जेब से एक हज़ार डॉलर ज़मीन पे गिर जाए तो वो शख्स उस हज़ार डॉलर को ज़मीन से नहीं उठाता। क्यों नहीं उठाता? क्योंकि वो कहता है कि जितना टाइम मैंने उस हज़ार डॉलर को ज़मीन से उठाने में लगाना है, उस टाइम में मैंने लाखों डॉलर अर्न कर लेने हैं। ये माइंडसेट होता है, ये टाइम मैनेजमेंट होती है किसी भी successful पर्सन की। लेकिन चवन्नी छाप इंसान सारी ज़िंदगी क्या करता है, उसे जब भी पता चले कि यार मेरी यहाँ से चवन्नी बच सकती है, तो वो क्या करता है, वो उस चवन्नी को बचा लेगा। मैंने जैसा कि बोला कि वो लोग बचा लेते हैं उस चवन्नी को, लेकिन उसको बचाने के चक्कर में वो लोग अपने टाइम को वेस्ट कर देते हैं। इसलिए देखें, अगर आपके पास टाइम है तो ही आप कोई काम कर सकेंगे। बात को अंडरस्टैंड कीजिएगा, अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कीजिएगा। देखें, आपको बहुत इंपॉर्टेंट कोई काम करना है, लेकिन उस काम को करने के लिए आपके पास टाइम ही नहीं है, तो आप मुझे बताइए कि आप उस उस काम को किस तरीके से कर पाएंगे, या अगर कर भी पाएंगे तो उस अच्छे तरीके से एफिशिएंट वे में उस काम को आप नहीं कर पाएंगे अगर आपके पास प्रॉपर टाइम नहीं होगा। इसलिए लास्ट वीडियो को देखिए, आज की इस वीडियो में पहली स्ट्रेटजी मैंने आपको बताई है कि आपको टाइम चाहिए, कुछ भी कर लीजिए आपको टाइम चाहिए। इंसान के पास वक्त होगा तो ही वो अपने गोल पे काम कर सकेगा। आपकी लाइफ में गोल है, ठीक है, तो उस गोल के बाद अब आपको ये करना है कि आपको टाइम निकालना है। जब आपके पास गोल भी होगा, आपके पास टाइम भी होगा, तो आप क्या करोगे, फ़ारग वक्त में अपने गोल पे काम करोगे, फ़ारग वक्त में अपने गोल पे काम करोगे। लेकिन देखें, बेशक आपकी लाइफ में आपके पास गोल है लेकिन आपके पास टाइम नहीं है, तो आप क्या करोगे? आप थोड़ी बहुत कोशिश करोगे, बहुत कोशिश करोगे, टाइम नहीं है सर, टाइम नहीं है। टाइम का होना बहुत ज़रूरी है और टाइम को किस तरीके से मैनेज करना है, किस तरीके से टाइम को निकालना है, वो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी आपको एक्सप्लेन किया बहुत अच्छे तरीके से कैलकुलेट करके, और आज की वीडियो में भी आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। अगेन बोल देता हूँ, success के लिए स्ट्रेटजी नंबर वन ये है कि आपके पास गोल होना चाहिए और गोल के बाद आपके पास टाइम होना चाहिए। वेल, स्ट्रेटजी नंबर टू की तरफ मूव फॉरवर्ड करते हैं। स्ट्रेटजी नंबर टू ये है कि आपके पास नॉलेज होना चाहिए। अच्छा, नॉलेज कौन सा होना चाहिए, जिन्हें हम इजी वे में, इजी लैंग्वेज में हम कह सकते हैं कि आपके पास फाइनेंशियल एजुकेशन होनी चाहिए। बट अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती के साथ हमारी कॉलेजेस, हमारी यूनिवर्सिटीज़, हमारी ये जो डिग्रीज़ हैं, ये हमें फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोवाइड नहीं करती। आपको बता दूं कि मैं इन चीज़ों के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, लेकिन बस आपको रियलिटी बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी जो भी डिग्री होगी आपको फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोवाइड नहीं करेगी। Success चाहिए तो आपको उन लोगों को फॉलो करना चाहिए जो ऑलरेडी उस लेवल की success को अचीव कर चुके हैं। आपको उन लोगों को स्टडी करना चाहिए। देखें, आपको मैं एक बात बताता हूँ, दुनिया में जितने भी successful लोग हैं ना, हर एक का हर एक का कोच था। स्टडीज़ प्रूव करती हैं कि अगर आपके पास कोई कोच है जो आपको कोचिंग देता है तो आपका गोल अचीविंग का जो रेशियो है, गोल अचीविंग की जो रेशियो है वो 25% तक इंक्रीज़ हो जाती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल, अगर आपने कोई गोल अचीव करना है एक साल में, लेकिन अब आपके पास एक कोच भी है जो आपको कोचिंग देगा उस गोल को अचीव करने के लिए, तो वही गोल जो आपने एक साल में अचीव करना है वो आप नाइन मंथ्स में अचीव कर लोगे। और सिर्फ ये आपके थ्री मंथ सेव नहीं हुए, क्योंकि success जो है, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि कुछ steps लेने पड़ते हैं, लेते लेते रहते हो, लेते रहते हो, लेते रहते हो वो steps, देन फाइनली कहीं जाके आप success को अचीव करते हो। तो जब आप इन थ्री मंथ्स को अक्यूमुलेट करते हो, कंपाउंड इफेक्ट पे मल्टीप्लाई करते हो, तो ये तीन महीने तीन महीने नहीं रहते, ये आपके साल, सालों के साल आपके बचा जाते हैं। किस बेस पे? हैविंग अ कोच, क्योंकि आपके पास एक कोच होता है, आपके पास नॉलेज होता है, आपके पास किसी काम को करने का ऑलरेडी नॉलेज है अगर, तो आप उस काम को बहुत ईजी वे में विदाउट मच मोर फेलियर्स आप उस काम को अचीव कर सकोगे। फॉर एग्जांपल, राइट ब्रदर्स ने जब 1903 में पहला हवाई जहाज़ बनाया था तो उनको कितने फेलियर्स को बर्दाश्त करना पड़ा होगा, कितना उनको टाइम कंज्यूम करना पड़ा होगा। लेकिन आज के वक्त में अगर कोई शख्स एरोप्लेन बनाता है तो आप मुझे ये बताइए कि आज के वक्त में भी उस शख्स को उतने ही फेलियर्स फेस करना पड़ेंगे जितने के राइट ब्रदर्स को 1903 में करना पड़े थे। क्या उनको उतना ही टाइम वेस्ट करना पड़ेगा जितना कि 1903 में राइट ब्रदर्स ने किया था? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि हमारे पास नॉलेज है कि भाई एरोप्लेन किस तरीके से बनाया जाता है। इसीलिए मैं ये कहता हूँ कि स्ट्रेटजी नंबर वन मैंने आपको टाइम बता दिया है, स्ट्रेटजी नंबर टू मैंने आपको ये बता दिया कि आपके पास नॉलेज होना चाहिए। नॉलेज कहाँ से मिलेगा? उन लोगों से मिलेगा जो कि ऑलरेडी एक लेवल पे success को अचीव कर चुके हैं। आपको उन लोगों को स्टडी करना पड़ेगा, उन लोगों से सीखना पड़ेगा और specially last but not least आपको अपनी लाइफ में एक कोच रखना पड़ेगा जो कि आपको कोचिंग देगा। पहले बता चुका हूँ, कोच के रखने से स्टडीज़ ने प्रूव किया है, अगर आपकी लाइफ में कोई कोच होता है तो वो कोच आपकी गोल अचीविंग को 25 परसेंट तक इंक्रीज़ कर देता है, 25 परसेंट तक आपकी success को इंक्रीज़ कर देता है और उसमें आपके टाइम वेस्ट को भी, टाइम वेस्टिंग को भी आपके सेव करता है और आपके जो होता है फेलियर्स हैं वो ज़्यादा हद तक उन्हें भी मिनिमाइज़ कर देता है। जाने से पहले ओवरव्यू दे देता हूँ आज, आज की वीडियो का। आज की वीडियो में मैंने आपको बताया आपकी लाइफ में गोल होना चाहिए, गोल है आपकी लाइफ में, उसके बाद दो स्ट्रेटजीज हैं आपके पास success को अचीव करने के लिए। स्ट्रेटजी नंबर वन ये है कि टाइम होना चाहिए आपके पास, और टाइम होगा नहीं, टाइम आपको मैनेज करना पड़ेगा, टाइम आपको निकालना पड़ेगा। स्ट्रेटजी नंबर टू ये है कि आपके पास फाइनेंशियल एजुकेशन होनी चाहिए। फाइनेंशियल एजुकेशन कहाँ से मिलेगी? उन लोगों से मिलेगी जो ऑलरेडी successful हैं। फाइनेंशियल एजुकेशन आपको आपके कॉलेजेस की और यूनिवर्सिटीज़ की जो डिग्रीज़ होती हैं वो आपको कभी भी प्रोवाइड नहीं करेंगे। वेल, उम्मीद करता हूँ कि ये दो स्ट्रेटजीज़ अगर आप अपनी लाइफ में अप्लाई करते हैं और उन पर अमल करने की कोशिश करते हैं तो ये आपकी success को बहुत हद तक, बहुत हद तक उसको फास्ट कर देंगे। आप बहुत जल्दी अपनी success को अचीव कर लोगे। शर्त ये है कि आप इन दो steps को अच्छे से अंडरस्टैंड करके अपनी लाइफ में अप्लाई करें। वेल, आज की वीडियो के लिए इतना ही। अपनी नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।